नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हमारे घर में चेंज ओवर स्विच बनाएंगे। दोस्तों देखिए, जो हमारा घर होता है उस घर में यदि हमें पावर सप्लाई देना होता है तो उसके लिए हम इलेक्ट्रिक पोल का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि हम इलेक्ट्रिक पोल से केबल को कनेक्ट करके लाते हैं और उसको ले जाके हमारे घर में जो एनर्जी मीटर होता है उसको पावर सप्लाई दे देते हैं। अब एनर्जी मीटर के बाद में हम एक मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड लगाते हैं और उसके द्वारा पावर सप्लाई को हम पूरे घर में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। ठीक है, अब दोस्तों देखिए, यदि आपके घर में पावर फेलियर होता है तो उसके बैकअप के लिए यानी कि पावर फेलियर के टाइम पे पावर सप्लाई घर में देने के लिए आप कुछ ना कुछ इस्तेमाल करते होंगे, जैसे कि जनरेटर हो गया, सोलर सेल हो गए, इन्वर्टर हो गया और भी बहुत कुछ होते हैं जिसके द्वारा हम पावर सप्लाई को ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के लिए एक जनरेटर ले लिया हूँ। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपके पास में दो पावर सोर्स हो गया। ठीक है, अब दोनों पावर सोर्स के द्वारा आपको पूरे घर में पावर सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो यहाँ पे हमें एक चेंज ओवर स्विच की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे जो चेंज ओवर स्विच होता है उसको किस प्रकार से बनाएंगे और किस प्रकार से कनेक्शन करेंगे उसी के बारे में आज हम इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, यदि हमारे घर में दो अलग-अलग पावर सोर्स हैं तो उसके लिए यदि हमें चेंज ओवर स्विच बनाना है तो हमें यहाँ पे दो Contactor का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो हमारा पहला Contactor है उसको हम जनरेटर के लिए इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, और दूसरा Contactor को हम इलेक्ट्रिक पोल के लिए इस्तेमाल करेंगे, यानी कि इलेक्ट्रिक पोल से जो मेन पावर सप्लाई आती है उसके लिए इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे हम सबसे पहले तो पावर वायरिंग कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा Contactor है इसको पावर सप्लाई देने के लिए सबसे पहले तो हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल होता है वहाँ से वायर को कनेक्ट करके लाएंगे। यहाँ से हमने फेज सप्लाई को ले लिया और इसको ले आके Contactor के एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे जो पावर टर्मिनल होता है उसमें आपको कनेक्ट करना होता है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा इलेक्ट्रिक पोल है, इलेक्ट्रिक पोल में जो न्यूट्रल सप्लाई होती है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो Contactor है उसके दूसरे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट कर दिए। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Contactor है इसके आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि ये टी वन और टी टू टर्मिनल जो है, यहाँ से हम फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करके हमारे घर में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने फेज सप्लाई को कनेक्ट किया और इसको ले आकर घर में कनेक्ट कर दिया हूँ। अब ये जो हमारा दूसरा टर्मिनल है, इस टर्मिनल से हम न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारे घर में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो Contactor होता है, यदि ये Contactor चालू है तो हमारे घर में पावर सप्लाई जाएगी, यदि ये Contactor चालू नहीं है तो हमारे घर में पावर सप्लाई नहीं जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे जो हमने पावर वायरिंग किए थे, same to same power wiring हम जनरेटर के लिए भी करेंगे। ये जो जनरेटर है वो सिंगल फेज का है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा जनरेटर का आउटगोइंग पावर सप्लाई है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको क्या करेंगे, Contactor का जो टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट कर दिया। अब इसी जनरेटर का जो न्यूट्रल सप्लाई होती है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो Contactor है उसके पहले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो हमारा Contactor था इसको इनकमिंग टर्मिनल पे हमने फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिए।
अब इस Contactor का जो आउटगोइंग टर्मिनल होती है, यानी कि टी वन और टी टू, इन दो टर्मिनल पे हम फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करके इस घर में पावर सप्लाई को लेके जाएंगे। तो मैंने क्या किया, ये जो टी टू टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस मेन पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया, यानी कि इस Contactor का जो आउटगोइंग टर्मिनल है उसको ले जाके इस Contactor के आउटगोइंग टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया और यहाँ से पावर सप्लाई हमारे घर में चली गई है। सेम टू सेम हम न्यूट्रल सप्लाई को भी कर देंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको क्या करेंगे, इस Contactor का जो न्यूट्रल सप्लाई है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। जिससे क्या होगा, इन दोनों का आउटगोइंग टर्मिनल आपस में शॉर्ट हो गया। अब यदि इन दोनों में से कोई भी Contactor चालू होता है तो क्या होगा, पावर सप्लाई फ्लो होते हुए हमारे घर में चली जाएगी। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे हम कोई भी स्विच का इस्तेमाल नहीं करेंगे Contactor को चालू करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारा Contactor चालू हो जाएगा यदि पावर सोर्स रहता है। दोस्तों यहाँ पे हम दो अलग-अलग पावर सोर्स का इस्तेमाल किए हैं। तो दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, यदि आपके घर में दो अलग-अलग पावर सोर्स का इस्तेमाल किया गया है तो दोनों पावर सोर्स एक साथ चालू नहीं होना चाहिए, एक टाइम पे केवल एक पावर सोर्स ऑन होना चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा Contactor है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट होता है उसको हम इस Contactor का जो कोयल का सप्लाई होगा उसके सीरीज में कनेक्ट करेंगे, ठीक है। अब ये जो Contactor है इसको ऑन करने के लिए कनेक्शन कर देते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो पावर सोर्स है यानी कि जनरेटर से जो पावर सप्लाई आ रही थी वहाँ से एक वायर को लूप करके हमारा जो एनसी कॉन्टैक्ट है जो मेन Contactor का उसके इनकमिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई दे देंगे। अब इस एनसी कॉन्टैक्ट के आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये हमारा Contactor का ए वन टर्मिनल है, ठीक है दोस्तों। तो हमने इसके कोयल में फेज सप्लाई दे दी है। दोस्तों अब ये जो Contactor है, इस Contactor का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको हम मेन Contactor के पावर सप्लाई के सीरीज में कनेक्ट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा जनरेटर का एनसी कॉन्टैक्ट हो गया। अब दोस्तों देखिए, ये जो Contactor है इसको चालू करने के लिए यहाँ पे हम कनेक्शन कर देते हैं। इस Contactor को चालू करने के लिए हम पावर सप्लाई इस फेज सप्लाई के द्वारा देंगे, यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके जो हमारा जनरेटर था इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों। अब ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो Contactor है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ये ए वन टर्मिनल है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा फेज सप्लाई का कनेक्शन हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये जो Contactor है इसका जो ए टू टर्मिनल होता है उस टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल सप्लाई देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करेंगे और इसको ले जाके ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि न्यूट्रल सप्लाई को हम डायरेक्टली इसको कनेक्ट कर दिए। सेम टू सेम हम मेन Contactor में भी करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो ए टू टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो इससे क्या होगा, हमारा जो Contactor है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल जाएगा। अब दोस्तों देखिए, यदि हमारा मेन पावर सप्लाई ऑन है तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होगा। ये एनसी कॉन्टैक्ट है इसलिए क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होने देगा और फ्लो होते हुए इस Contactor के कोयल में चली जाएगी, जिससे ये Contactor ऑन हो जाएगा। अब ये Contactor ऑन होती है दोस्तों तो ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो एनओ बन जाएगा।
एनओ बनने से क्या होगा दोस्तों, ये जो पावर सप्लाई है वो यहाँ से आगे फ्लो नहीं हो पाएगा, जिसके कारण से ये जो हमारा Contactor है वो ऑन नहीं हो पाएगा। अब दोस्तों यदि किसी कारण से हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल का पावर सोर्स है वो फेल हो जाता है तो क्या होगा, ये Contactor ऑफ हो जाती है। अब दोस्तों देखिए, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो इसके Contactor के चालू होने पे एनओ बन गया था। अब इस Contactor के बंद होने पे दोबारा एनसी बन जाएगा, ठीक है। अब एनसी बनने पे क्या हुआ, यदि इसमें पावर सप्लाई है यानी कि जनरेटर का पावर सप्लाई ऑन है तो क्या हुआ, यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे ही इस Contactor के कॉइल में चली जाएगी, जिससे हमारा जो Contactor है वो ऑन हो जाएगा। इसके ऑन होने पर क्या हुआ, इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो एनओ बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो Contactor था इसके ऑन होने पे ये वाला Contactor ऑन नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, अब यदि आपका पावर सप्लाई आ जाती है यानी कि इलेक्ट्रिक पोल का पावर सप्लाई जो है वो आ जाती है तो हमारा यहाँ पे चेंज ओवर दोबारा नॉर्मल नहीं होगा जब तक कि हम इस जनरेटर को बंद ना करें। तो दोस्तों यहाँ पे यदि हमें इस प्रकार का कनेक्शन करना है जिससे कि यदि हमारा इलेक्ट्रिक पोल का पावर सप्लाई आ जाती है तो ये वाला Contactor ऑन हो जाए और ये वाला ऑफ हो जाए, तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक ऑक्सिलरी Contactor का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पे आप ऑक्सिलरी Contactor या फिर एक रिले का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें केवल एक एनसी कॉन्टैक्ट चाहिए, ठीक है। उसी एनसी कॉन्टैक्ट के लिए हमने यहाँ पे एक Contactor का इस्तेमाल कर लिया, ठीक है दोस्तों। अब इसको क्या करना है कि ये जो इलेक्ट्रिक पोल का पावर सप्लाई है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको सीधे ही ले जाके हमारा जो Contactor है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, यदि इसमें पावर सप्लाई है यानी कि इलेक्ट्रिक पोल में पावर सप्लाई है तो ये जो Contactor है वो ऑन हो जाए, ठीक है। अब इस Contactor को न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम यहाँ से एक वायर को लूप करके इसके ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। जिससे क्या होगा, ये जो हमारा Contactor है वो चालू रहेगा। कब चालू रहेगा, जब हमारा इलेक्ट्रिक पोल में पावर सप्लाई रहती है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा जनरेटर का कोयल का सप्लाई थी उसमें थोड़ा सा हमें मॉडिफाई करना पड़ेगा। क्या मॉडिफाई करेंगे दोस्तों, देख लीजिए। ये जो हमने पावर सप्लाई यहाँ से कनेक्ट किए थे इसको रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी Contactor है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको हम इस जनरेटर के Contactor जो है उसके सीरीज में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यानी कि ये जो Contactor है इसका जो कोयल का सप्लाई है उसके सीरीज में इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके इस एनसी कॉन्टैक्ट को इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमने इसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी है। अब इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा मेन Contactor का एनसी कॉन्टैक्ट था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमारा जो ऑटो चेंज ओवर स्विच का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। अब ये जो कनेक्शन है वो कैसे काम करेगा एक बार समझ लीजिए दोस्तों। देखिए, यदि हमारा इलेक्ट्रिक पोल का पावर सप्लाई ऑन है तो क्या होगा, यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो का, ठीक है। अब यहाँ से जो पावर सप्लाई आएगी दो जगह फ्लो होगा, एक तो यहाँ से फ्लो होगा और दूसरा यहाँ से फ्लो होगा, ठीक है। अब यहाँ से पावर सप्लाई जब आएगी तो ये एनसी कॉन्टैक्ट है, जिससे कारण से पावर सप्लाई आगे फ्लो होते हुए इस Contactor के कॉइल में चली जाएगी, जिससे ये वाला Contactor ऑन हो जाएगी और ये वाला Contactor ऑन हो जाएगी। अब ये दोनों Contactor जैसे ही ऑन होते हैं तो इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो एनओ बन जाएगा, यानी कि ये दोनों कॉन्टैक्ट एनओ बन जाएंगे।
अब यदि जनरेटर का पावर सप्लाई ऑन भी है तो क्या हुआ, यहाँ से पावर सप्लाई यहाँ तक पहुँचेगा, इसके आगे फ्लो नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनओ बन चुका है, ठीक है। एनओ क्यों बना, क्योंकि ये दोनों Contactor ऑन है। अब यदि किसी कारण से हमारा जो इलेक्ट्रिक पोल का पावर सप्लाई है वो फेल हो जाता है, यानी कि पावर सप्लाई चली जाती है, तो ये दोनों Contactor ऑफ हो जाएंगे। ऑफ होने पे क्या होगा, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनओ बन गया था इन दोनों Contactor के चालू होने पे। अब ये दोनों Contactor दोबारा बंद हो गए, बंद होने पे क्या होगा, ये दोबारा एनसी बन जाएगा और एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होते हुए इस Contactor के कॉइल में चली जाएगी, जिससे क्या हुआ, ये जो हमारा Contactor है वो ऑन हो जाएगी और ऑन होने पर क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हमारे घर में चली जाती है, ठीक है दोस्तों। अब ये जो Contactor था दोस्तों, इसके चालू होने पे ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनओ बन गया, ठीक है। तो पावर सप्लाई दोबारा आने पे यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो नहीं हो पाएगा, लेकिन यहाँ पर हमने एक ऑक्सिलरी Contactor का इस्तेमाल किया, जिससे क्या होगा, ये जो हमारा Contactor है वो डायरेक्ट ऑन हो जाएगी। इसके ऑन होने से क्या होगा, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो दोबारा एनओ बन जाएगा। इसके एनओ बनने पे ये जो हमारा Contactor है इसके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई नहीं जा पाएगा, जिससे ये जो Contactor है वो दोबारा ऑफ हो जाएगा। इसके ऑफ होने पे ये वाला Contactor ऑन हो जाएगी और जो हमारा पावर सप्लाई है वो यहाँ से फ्लो होके हमारे घर में चल जाएगा, यानी कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली चेंज ओवर हो जाएगी। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।